हैं। बीजेपी विधायक हैं सुशांत शुक्ला और साथ ही वरिष्ठ पत्रकार हैं बीरेंद्र सिंह जी, वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आप सभी का ही बहुत बहुत स्वागत है। लेकिन सबसे पहले बीरेंद्र सिंह जी, मैं आपके पास आ रही हूं। इस समय जो स्थिति है, अगर हम देश की सरकार बनाने को लेकर देखें तो क्या कहेंगे आप?
आ, नमस्कार। आ, सबसे पहले माफी चाहता हूं, मेरा नाम डॉक्टर वीरेंद्र चौधरी है, तो कृपया उसको करेक्शन कर दें।
ठीक है सर, हम आ, माफी के साथ मैं ठीक कर लेती हूँ। डॉक्टर बीरेंद्र चौधरी जी। जी जी
जी हाँ, देखिए अभी जो स्थिति है, जो पहली बात एनडीए को मेजोरिटी है नंबर एक, बीजेपी लार्जेस्ट पार्टी है, तो ये दो क्लैरिटी है। और ऐसी स्थिति में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एनडीए का मीटिंग किया, उस मीटिंग में सबों ने अपना समर्थन पत्र दिया, जो एक औपचारिक तरीका होता है, क्योंकि राष्ट्रपति के सामने पत्रों को दिखाना होता है कि हमारे पास इतने समर्थन है। तो कहने का मतलब है कि दो सौ तिरानवे एनडीए के member of parliament Narendra Modi ji को अपना नेता मान चुकी है। अब बात है शपथ ग्रहण की, राष्ट्रपति से मिलने की, वो फॉर्मेलिटी होगा और यह निश्चित है कि एनडीए की सरकार बनेगी, यह निश्चित है। और यह इतिहास बनने जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारत के इतिहास में दूसरे प्रधानमंत्री होंगे जो लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे। इससे पहले पंडित जवाहरलाल नेहरू उन्नीस सौ बावन, सत्तावन और बासठ में लगातार चुनाव जीते थे और जैसे अभी सीटों की संख्या घटी है वैसे ही पंडित नेहरू के समय में भी सीटों की संख्या घटी थी तीसरे टर्म में। हाँ, लेकिन मेजोरिटी था उनका। ये तो है एनडीए की बात। अब एनडीए के बीच जो एजेंडा तय होगा, देखिए हमारे सामने उदाहरण है, अटल जी का उदाहरण है। अटल जी की सरकार देखिए उन्नीस सौ छियानवे में बनी, तेरह दिन चली, दूसरी बार बनी तेरह महीने चली, उसके बाद जो सरकार बनी वो एनडीए की ही सरकार थी, बल्कि एनडीए की पहली सरकार अटल जी की सरकार थी। अब वो दो हज़ार चार तक चली, सफलतापूर्वक चली, काफी ऐतिहासिक निर्णय लिए गए और बाद में दो हज़ार चार में वो हार गए। अब हारने का कारण के पीछे तो मैं नहीं जाऊंगा, तो इसलिए मेरा वन लाइनर ये है कि नरेंद्र मोदी की सरकार, एनडीए की सरकार तीसरी बार लगातार बनने जा रही है।
जी।
रहा दूसरे पक्ष की बात, दो लाइन और जोड़ना चाहूंगा कि देखिए जो इंडिया अलायंस है उन्हें भी पता है कि उनके पास नंबर नहीं है, क्योंकि आप दो सौ बत्तीस से सरकार नहीं बना सकते जबकि आपके सामने दो सौ तिरानवे बैठा हुआ है।
लेकिन उनके लिए उत्साह की बात यह है कि कांग्रेस बावन से निन्यानवे पे पहुंच गई है और उनका जो लूज गठबंधन है, इंडी गठबंधन।
सर, लेकिन दो सौ तिरानवे में की गाड़ी में जो दो पहिए हैं ना, वो कभी इधर कभी उधर, इतिहास बताता रहा है कि ये फितरत में उनकी शामिल रहा है और शायद यही वजह है कि जो इंडिया गठबंधन है वो उत्साह में भी है और मंथन करने के मूड में भी है। खैर, होगा क्या वो तो जल्द ही कुछ घंटों के बाद ही साफ हो पाएगा। लेकिन यशपाल सिंह सिसोदिया जी, आज की तस्वीर का मैं जिक्र करना चाहूंगी अगर Madhya Pradesh के लिहाज से, जहां सी एम डॉक्टर मोहन यादव से मिलने पहुंचे थे Madhya Pradesh.
जी जी, मेरी आवाज आ रही है?
जी यशपाल जी।
हाँ बताइए बताइए। एक्चुअली क्या मुझे मुझे मैं कनेक्ट नहीं हो पा रहा हूँ, आपने आ, मेरे को जोड़ा ही नहीं अभी तक, मैं तो सीधे बात कर रहा हूँ, बताइए।
सर, अगर आप कनेक्ट नहीं हो पाते तो बात नहीं कर पाते ना, सब सुन रहे हैं आपको, मैं भी सुन रही हूँ आपको।
नहीं नहीं नहीं, नहीं मेरी बात मेरी बात सुनिए, जो नंबर मेरा ऑडियो का है उससे कनेक्ट नहीं हुआ है।
जी जी,
चलिए बताइए।
अच्छा अच्छा, आप तक आवाज नहीं आ रही है, अब मेरी आवाज आ रही है?
आ रही आ रही आ रही, करेंगे, इसी से काम चला लेंगे,
ठीक है जी जी, ठीक है, thank you Yashpal ji.
बताइए।
Yashpal ji, मैं ये पूछ रही थी कि एक तस्वीर का मैं जिक्र करूंगी जहां सी एम डॉक्टर मोहन यादव से मिलने आए थे पूर्व सी एम शिवराज सिंह चौहान, दोनों हंस के मिले, ऐतिहासिक जीत के लिए बधाई भी दी।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के संगठन की संरचना ने सरकार के साथ मिलकर के जिस प्रकार से काम किया है, और माननीय पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज जी ने, माननीय प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा जी ने, माननीय डॉक्टर मोहन यादव जी ने, संगठन के सारे लोगों ने मिलकर के जिस प्रकार से जमीन पर उतर के काम किया, अपर्णा जी वास्तव में उनतीस में से उनतीस सीटें आने का जो एक सौगात प्राप्त हुई है और भारतीय जनता पार्टी को जो सफलता प्राप्त हुई है, मैं आपके चैनल के माध्यम से सारे मतदाताओं का अभिनंदन करते हुए आभार व्यक्त करता हूं। कांग्रेस के लिए मंथन करने की आवश्यकता है अपर्णा जी।
हम्म,
कांग्रेस ने पूरे चुनाव में जब ज्वाइनिंग हमारा अभियान चल रहा था, तब कांग्रेस के लोग लगातार टूट करके आ रहे थे और कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष जी जीतू पटवारी जी और अन्य नेता इसको हल्के में ले रहे थे और कूड़ा कचरा बता रहे थे, संगठन की तरफ ध्यान नहीं दिया जा रहा था। नतीजतन जो हालात हुई है वो आपको पता है, कांग्रेस की क्या दुर्गति हुई है। हमने प्रारंभ से किया कहा था अर्पणा जी कि उनतीस कमल के फूल की माला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के गले में डालेंगे। उनतीस में से उनतीस सीटें जीतने का गौरव हमें प्राप्त हुआ है।
ठीक है सर, क्लीन स्वीप आपने कर दिया है जी। आ, जी जी ठीक है।
जी
कुणाल चौधरी जी, कुछ दिन पहले सज्जन वर्मा के बयान पर भी हमने डिबेट की थी कि वो सफाई की बात कहे थे कि बड़े फैसले नहीं लिए गए और उसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। क्या उन्हें आभास हो गया था क्या कि सुपड़ा साफ है Madhya Pradesh से कांग्रेस का?
देखिए, पहली बात जरूर एक सीट कम Madhya Pradesh के अंदर हमारी हुई है, हम आत्ममंथन भी कर रहे हैं, पर जिस तरह
सुशांत जी, आइंदा हम जुड़ेंगे नहीं यार, हम थोड़ा परिचय समय देते हैं आप लोग।
कुणाल जी एक मिनट, यशपाल जी वापस रिकनेक्ट कर रहे हैं आपके साथ, मैं बोल रही हूँ टीम को वापस रिकनेक्ट कर रहे हैं, आप सुन पाएंगे, ठीक है जी।
जिस तरह का
जी कुणाल जी,
जितना अहंकार और घमंड भारतीय जनता पार्टी का इस देश की जनता ने तोड़ा है, जो चार सौ पार की बात करते थे, जो कांग्रेस को खत्म करने की बात करते थे, जो इस देश के संविधान को बदलने की बात करते थे, जो इस देश के अंदर मौलिक अधिकारों को खत्म करने की बात करते थे, उनको जनता ने आईना दिखा दिया। कई जगह है जहां भारतीय जनता पार्टी सफाया हो चुकी है कि जितना इन्हें तमिलनाडु के अंदर करा, सफाया तमिलनाडु के अंदर भारतीय जनता पार्टी का हो गया। तो कई जगह है जहां भारतीय जनता पार्टी के भी सफाया हो गया है। कश्मीर के अंदर बहुत तीन सौ सत्तर की बात करी, वहां जहां अयोध्या में खूब इन्होंने शुरुआत करी, वहां पे स्थिति देख लीजिए, नरेंद्र मोदी जी खुद की स्थिति देख लीजिए कि कितने वोटों से जीते। तो ये बातें हैं, सबको आत्ममंथन करने की जरूरत है। कितने इनके मंत्री हारे हैं, कितने इनके नेता हारे हैं। वो स्मृति ईरानी जी जो बहुत बड़ी बड़ी बातें करती थी, तो पहली बात इस देश की जनता ने भारतीय जनता पार्टी के उन नेताओं के अहंकार को हराया है जो इस देश के अंदर तानाशाह बनना चाहते थे और हर वर्ग को डर के डरा के इस देश के अंदर राजनीति करना चाहते थे। और अभी मैं सुन रहा था यहाँ पे उनके बयान इंडी, अरे इस देश के इंडिया गठबंधन को ढंग से आप शब्दों के साथ उच्चारण करिए। हम एन डी ए को एन डी ए कहते हैं, फिर मैं एन डी ए का कुछ भी रख दूंगा, तो ये शब्द का चयन पहली बात ठीक होना चाहिए, शब्दों की बात। और इस इंडिया को बोलने में क्या भारतीय जनता पार्टी को शर्म आती है कि इंडी इंडी करते रहते? क्या इस देश के अंदर लोकतांत्रिक मूल्यों के साथ, संवैधानिक अधिकारों के साथ, और इस देश के उस इंडिया गठबंधन में कई राज्यों के मुख्यमंत्री जिन्होंने बी जे पी का सुपड़ा भी साफ कर दिया है, वहां चाहे पश्चिम बंगाल देख ले, चाहे आप तमिलनाडु देख ले, कई जगह के राज्यों के मुख्यमंत्री भी बैठे और उस गठबंधन के साथ आप इस शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं।
ठीक है,
पहली चीज। दूसरी चीज, अभी बातें करी कि नेहरू जी से, अरे Nehru is big, Nehru ji से चिंता आप नेहरू जी के साथ मोदी जी का कंपेयर करके इस देश के उस ढांचे को, उन शहीदों की शहादत को, उस लोकतांत्रिक व्यवस्था को, इस देश की उस
ठीक है,
अरे कुणाल भाई, कौन सी शहादत ये तो बताइए।
उन्नति और तरक्की को ये करने की कोशिश मत करें। इस देश में जो भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव लड़ा था, एक तो सत्ता का दुरुपयोग करके, एक जिस तरीके से सत्ता का दुरुपयोग करके ई डी सी बी आई सबका करके इसको सबक जनता ने सिखाया।
ठीक है, सभी को शामिल कर लेते हैं, सभी को शामिल कर लेते हैं, आधे घंटे की डिबेट होती है, ठीक है। आप छत्तीसगढ़ चलते हैं, डॉक्टर बीरेंद्र लौटूंगी आपके पास, ठीक है। सुशांत शुक्ला जी, एम पी जो एम पी बी जे पी तो गदगद है और छत्तीसगढ़ में भी गदगद तो आप भी हैं, लेकिन फिर भी एक सीट से चूक गए।
देखिए, मेरे साथी कुणाल चौधरी जी बड़ी एक वंशी परिवार की चरण वंदना की चाटुकारिता की स्तुति वंदना कर रहे थे। मैं पूछना चाहता हूं इनसे कि इनके एक वंशी परिवार की चरण वंदना में सौ का आंकड़ा पार नहीं कर पाए, छाती ठोक रहे हैं। देश में असंतुलन की राजनीति करने का श्रेय इनको जाता है।
अरे आवाज नहीं आ रही इनकी, क्या कह रहे हैं सुनने तो दो, क्या कह रहे हैं?
वर्ग भेद की राजनीति, वर्ग संघर्ष में पहनने वाले लोग कांग्रेसी आज छाती ठोक रहे हैं। मैं आपके माध्यम से स्पष्ट कर दूं, एन डी ए को देश की जनता ने जनादेश दिया है और भारत के सर्वश्रेष्ठ भ्रष्टाचारी एक हो गए और एक मंच पर आकर छाती ठोक रहे हैं, देश लूट रहे हैं।
कितना दिया है? चार सौ आ गई, चार सौ
अरे साहब, आप अपना अपने गिरेबान पर झांकिए पहले कि आप कहाँ खड़े हैं।
नहीं नहीं आ गई चार सौ।
अरे आप कहाँ खड़े हैं तो बताइए, आप कहाँ खड़े हैं? अपना गिरेबान पे झांकिए पहले।
निन्यानवे पर इतरा रहे हो, सौ
नहीं नहीं, हम तो
कुणाल चौधरी जी,
पार भी नहीं हो रहा है।
जहां खड़े हैं, हम इस देश के संवैधानिक लोकतांत्रिक ताकतों के साथ खड़े हैं और ताकत के साथ खड़े, इस देश के संविधान को अंतिम पंक्ति के व्यक्ति के अधिकारों को बचाने के लिए
अपने गिरेबान पे झांकिए। भारत नहीं बचा पा रहे आपके राष्ट्रीय नेता, आपके राष्ट्रीय नेता, आपके कमलनाथ के सुपुत्र चुनाव हार चुके हैं। आप अपना गिरेबान झांकिए।
पन्ना जी शुक्ला
खड़े, और जो घमंड
भूपेश बघेल चुनाव हार
जी को बोलने तो
था उसको
चुके हैं,
दीजिए।
जनता ने चकनाचूर करा है।
आप अपना गिरेबान झांकिए। और देश को वर्ग संघर्ष की राजनीति में मत झोंकिए, जो आपकी पुरानी आदत है। इस देश में एकमात्र फंडा चलता है और वो विकास का। मोदी जी की गारंटी, विष्णुदेव साय जी के सुशासन पर छत्तीसगढ़ की जनता ने मुहर लगाया है। और मध्य प्रदेश को तो आपको आपको तो बेदखल कर दिया, आपको बेदखल कर दिया।
ये देख रहा है मध्य प्रदेश सत्ताईस सौ रुपए कुंटल ढूंढ रहा है गारंटी के, तीन हजार रुपए महिलाओं के ढूंढ रहा है मध्य प्रदेश है, दो ढाई लाख रोजगार, ढाई करोड़ घर, वो सब ढूंढ रहा है मध्य प्रदेश यहाँ पे जो गारंटी देके गए थे।
आप क्या बात कर रहे हैं कुणाल चौधरी जी? अपनी दुकान बचाइए, जो होलसेल में एक परिवार, अरे एक परिवार के चाटुकारिता से निकलिए बाहर और सामाजिक जीवन की राजनीति देखिए कि समाज नकारने पर बैठा है आपको।
वो गारंटियों की बात मत करो। सत्ताईस सौ रुपए कुंटल गेहूं पूछ लो, ये विधायक जी खड़े क्या, ये पूर्व विधायक जी हमारे, इनसे पूछो मिल रहा है क्या मध्य प्रदेश में जो गारंटी लेके गए थे?
क्या बात कर रहे हैं आप? सपा समाजवादी पार्टी के रिजल्ट पर बहुत छाती ठोक रहे हैं, थोड़ा गंगा नहा के आइए, शुद्ध होके आइए।
ठीक है ठीक है ठीक है। पहली बात तो जब सुशांत शुक्ला ने, जब आप बोल रहे थे कुणाल
स्मृति जी हारी, कांग्रेस जीती।
कुणाल जी जब आप बोल रहे थे, सुशांत जी पूरे धैर्य बनाकर सुन रहे थे आपको, ठीक है।
हमने सबने सुना है, हमने सबने शांति से सुना है।
तो ये शांति संयम दिखाइए यहाँ पर, और जो परिणाम मध्य प्रदेश में हुआ है कांग्रेस का उसको स्वीकारिए, और फिर उसके बाद मंथन की बात तो कमलनाथ भी कह रहे हैं, बाकी आपके नेता भी कह ही रहे हैं।
पत्रकार जी शुक्ला जी को भी रोक रहे हैं।
खैर डॉक्टर बीरेंद्र, बीच में आप हाथ उठा रहे थे और इससे पहले मैं आगे बढ़ूं सुशांत शुक्ला, लेकिन कांग्रेस उत्साहित तो होगी ना, सौ से भले ही एक नंबर कम रह गए लेकिन लेकिन निन्यानवे पर पहुंची, उन्नीस से बेहतर किया, इसके लिए तो उन्हें खुश होने दीजिए। ठीक है
देखिए, देश के वंचित समाज को वर्ग भेद की राजनीति करके वर्ग संघर्ष में झोंकने वाली कांग्रेस फिर से चुनाव में देश को बाट देश को बांटा
डॉक्टर बीरेंद्र, ठीक है ठीक है, हाँ, किसने क्या कितना झोंका है सबने देखा है। डॉक्टर बीरेंद्र,
देखिए, मैं जो प्रवक्ता कह रहे थे कांग्रेस के, मैं उनसे ठीक है, उनकी पार्टी का अपना विचार है, होना चाहिए, लेकिन देखिए मैं जो भी कह रहा हूं वो फैक्चुअल चीज कह रहा हूं।
उन्होंने संविधान के नाम पर कि हम
जो तीसरी बार सरकार बनी बनने जा रही है वो इतिहास है, उसको भविष्य के लिए रिकॉर्ड में रखा जाता है रखा जाता है। जहां तक तुलना का सवाल है, जो आपने संविधान की बात की, देखिए संविधान की बात करेंगे तो मैं फिर से वही कहूंगा जो सैद्धांतिक है। सबसे पहले संविधान में संशोधन किसने किया, अमेंडमेंट वन किसने किया, बयालीस में संशोधन किसने किया, पहला संशोधन प्रेस की आजादी को किसने रेस्ट्रिक्ट किया? पंडित जवाहरलाल नेहरू जी खुद किए। उसके बाद बयालीसवां संशोधन इमरजेंसी के दौर में किसने किया? प्रियम्बल में सोशलिज्म और सेकुलरिज्म किसने जोड़ा? उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट के निर्णय है उसको किसने बदला शाहबानो केस में? उसके बाद पचास राज्यों में पचास बार राज्य सरकारों को बर्खास्त किया गया। ये देखिए, ये हम जो भी कह रहे हैं ये ऐसा नहीं है कि मैं कांग्रेस के लिए कह रहा हूं, यदि कोई भी कहेगा तो ये आपको कहेगा। इसलिए जो प्रेसिडेंट है उसको मानना पड़ेगा। और जहां तक आप संविधान की बात करते हैं, ये फैक्ट है। अब हम मध्य प्रदेश पर और छत्तीसगढ़ पर भी एक बात बताना चाहेंगे कांग्रेस को कि देखिए, जनमत ये कहता है, इस बार का आंकड़ा है कि उनसठ पॉइंट दो सात परसेंट वोट मिला है बीजेपी को मध्य प्रदेश में। पिछली बार दो हज़ार उन्नीस में मिला था अट्ठावन परसेंट, यानी इजाफा हो रहा है वोट का। और सीट उनतीस
नहीं नहीं सर, कितना बताया आपने? उनसठ।
उनसठ
Fifty nine point two seven
sir
percent जितने वोट
Chaudhary ji, fifty
अड़सठ का तो
Madhya Pradesh
nine fifty nine point two seven
लक्ष्य रखा था लेकिन।
उनसठ percent vote मिला है BJP को।
Chaudhary ji fifty nine point two seven.
हाँ हाँ सर,
और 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 छत्तीसगढ़ में बावन पॉइंट छह पाँच, ये इलेक्शन कमीशन का डेटा है, अभी मैं देख रहा था।
हाँ
तो इसलिए इससे अब हम हम आप कोई नकार नहीं सकते। अब मैं जो भी कह रहा हूं आपके अंक के आधार पर, डेटा के आधार पर, यही मुझे कहना था।
जी ठीक है। आ, वोट प्रतिशत बढ़ाया है बीजेपी ने मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के अंदर, चाहे भले ही जो अड़सठ से सत्तर परसेंट की बात कही गई हो वो वो लक्ष्य नहीं पा पाए हैं, लेकिन बढ़ाया तो है। कुणाल चौधरी, आपका जवाब आपने सुना सभी को। जी
देखिए, सही बात है कि वोट परसेंट इनका बढ़ा है, हमारा डेढ़ परसेंट का कम हुआ है, क्योंकि जिस तरीके से दो सीटों के अंदर भारतीय जनता पार्टी ने खरीद फरोख्त करके इस देश के लोकतंत्र को खत्म करा और ढाई लाख वोटों ने लगभग जो नोटा को इंदौर में वोट दबा, दबाया है, वो उसका असर भी दिखाया जनता ने कि कितनी इंदौर की जनता नाराज थी कि जिस तरीके से लोकतंत्र को कुचलने के लिए पैसे धेले सी बी आई ई डी, मैंने क्या कहा कि ये चुनाव सिर्फ एक संवैधानिक लोकतांत्रिक प्रक्रिया का चुनाव नहीं था। इस देश के अंदर कल ममता जी की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनते कि जो डराने की कोशिश करी गई, जो घबराने की कोशिश करी गई, जो लोगों को ई डी सी बी आई से लेके हर उस चीज का दुरुपयोग किया गया, कैसे इस देश के संवैधानिक ढांचे को खत्म करा जाए, और स्पष्ट रूप से इसका जवाब जनता ने दे दिया। वो डेढ़ दो परसेंट तीन परसेंट का जो उन दो सीटों का अपना अंतर आया, जो कोई बहुत प्रतिशत बढ़ने का काम बड़ी बातें कर रहे थे तीन सौ सत्तर।
लेकिन कमलनाथ कमलनाथ ने समीक्षा की छिंदवाड़ा को लेकर, और ये पहले भी कहा गया कमलनाथ को कुणाल चौधरी की देखिए आपके काम से कोई आ, हमें नाराजगी नहीं है, नकुलनाथ के काम करने का स्टाइल लोगों को पसंद नहीं आया, इसीलिए करीबी भी छिटक गए। ठीक है, जो सामने वाले के फ्लॉज हैं वो गिनवाइए, लेकिन अपने अवगुण तो देखेंगे ना।
देखिए ये बातों में, ये देखिए नकुल नाथ जी के नेतृत्व में जब से वो सांसद बने हैं कितना छिंदवाड़ा में काम, देखिए एक सेकंड रुकिए, अरे छिंदवाड़ा
नहीं लेकिन आप कैसे नहीं देखे, सुनिए, छिंदवाड़ा कमलनाथ इतने सीनियर लीडर छिंदवाड़ा तक रिजर्व हो गए, दिग्विजय सिंह राजगढ़ में रिजर्व हो गए, सब अपना अपना इलेक्शन लड़ रहे थे।
देखिए पहले तो आप कमलनाथ जी कमलनाथ जी देखिए देखिए
जी
कमलनाथ जी और दिग्विजय सिंह जी का अपना नाम लीजिए और जी लगा के वरिष्ठ नेता इस मध्य प्रदेश की राजनीति के और देश की राजनीति के। चुनाव अपनी जगह है, हार जीत लोकतंत्र में सब चलती है, इंदिरा जी भी हारी, अटल जी भी हारे, और ये कोई चुनाव लोकतंत्र में हारना ही पूरा देश के अंदर वो नहीं हो जाता। कमलनाथ जी, दिग्विजय सिंह जी वरिष्ठ नेता है, उन्होंने लोकतंत्र के उस उसके अंदर गए, अपनी बात रखी, जनता ने अपना काम करा, हम जनता के निर्णय को सिरोधार्य करते हैं। पर कोई ये कहे कि नकुलनाथ जी ने काम नहीं किया, मैं इस बात को सिरे से नकारता हूं। अगर मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा किसी लोकसभा में काम हुआ होगा तो वो उस छिंदवाड़ा के अंदर हुआ होगा। कभी आप जाके देखना कि विदिशा की क्या हालत है, जब भारतीय जनता पार्टी के सदियों से वहां पे सांसद है और इतने वोटों से जीते हैं, और छिंदवाड़ा की क्या हालत है, क्या मंदसौर की है, ये हिंदुस्तान की जनता, मध्य प्रदेश की जनता जानती है कि काम अपनी जगह है, किन कारणों से, किन मुद्दों के ऊपर।
जानती है, बस वोट नहीं देना चाहती क्या, ये बताइए। मैं विदिशा भी गई थी, मैं छिंदवाड़ा भी गई थी, मैं मंडला भी गई थी कुणाल चौधरी जी,
हाँ, हो सकता है कि जनता ने जनता ने विकास के मुद्दे पे, आपने जो काम के मुद्दे पे कही है, आपने छिंदवाड़ा देखा, छिंदवाड़ा देखा आपने कैसा है छिंदवाड़ा में?
देखा मैंने छिंदवाड़ा,
चलिए ये बताइए कौन से इंस्टीट्यूट नहीं है छिंदवाड़ा का विकास देखा आपने?
छिंदवाड़ा की सड़क भी देखी और छिंदवाड़ा के वो मोहल्ले भी देखे जहां दीवारों पे कमलनाथ का नाम था, लेकिन वो मोहल्ले विकास से फिर भी पिछड़े हुए नजर आए थे मुझे।
छिंदवाड़ा विकसित है या नहीं है सही बताना। सही रिंग, रिंग रोड देख, छिंद
ठीक है, मैं उसकी बात नहीं कर रही, मैं ये कह रही हूं कि कांग्रेस ने, मैं ये कह रही हूं कि देश में कांग्रेस ने मेहनत की, देश में कांग्रेस ने मेहनत की, नतीजा नजर आया।
आपको वहां इंस्टीट्यूट एफ डी डी आई नहीं दिखे, आपको बड़े बड़े सेंटर्स नहीं दिखे, बड़ी बड़ी रिंग रोड नहीं दिखी, मेडिकल कॉलेज नहीं दिखे। जी
मध्य प्रदेश में कांग्रेस की अंतरकलह क्या खा गई? आपके खुद वरिष्ठ नेताओं ने इस बात को स्वीकारा है, बताइए अब आप।
देखिए, कोई अंतरकला कांग्रेस पार्टी में नहीं थी, हर नेता ने अपने साथ काम किया।
देखिए, मैं बीच में इंटरप्ट करना चाहता हूं, ये आप
हम उस जवाबदारी को स्वीकार करते हैं कि जो हमारे अंदर कमी रही होगी वो हमने स्वीकार करी है। और ये बात सही है कि जो तोड़ फरोड़ के, खरीद फरोख्त के जो इन्होंने सरकार बनाई थी और जिस तरीके से मायामंडल जमा और कहीं ना कहीं कुछ चीजों को करने की कोशिश करी, उसमें यह सफल रहे। हम उस बात को इनको बधाई भी देते हैं, स्वीकार भी करते हैं। पर आप ये कहें कि ये अंतरकला के कारण वरिष्ठ नेता, सारे नेता साथ में थे, सबने साथ में काम करा।
ठीक है, हमारे साथ हमारे साथ एक खास मेहमान जुड़ गए हैं, एम पी कांग्रेस के मीडिया विभाग के अध्यक्ष हैं, मंत्री भी रह चुके हैं, मुकेश नायक जी, बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
चुनाव खुद दिग्विजय सिंह जी लड़े, नकुल नाथ जी लड़े, सभी वरिष्ठ नेता।
Thank you.
Mukesh ji, देश भर में कांग्रेस की जो परफॉर्मेंस रही उसको लेकर कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की पीठ थपथपाई जा रही है, लेकिन मध्य प्रदेश कांग्रेस के साथ लोकसभा चुनाव में क्या गलत हो गया कि विधानसभा चुनाव में तो उम्मीद भी थी और इस बार तो सूपड़ा ही साफ हो गया?
यदि आप पूरे देश के चुनाव को एनालिसिस करें तो जहां जहां तीन चार महीने पहले विधानसभा के चुनाव हुए थे वहां इलेक्शन की दिशा बिल्कुल अलग रही है। मध्य प्रदेश भी उसमें से एक है।
जो हम चुनाव हारे उसका बुनियादी कारण है पिछले चुनाव में लाडली बहना योजना के कारण पूरी की पूरी महिलाओं का वोट पोलराइज हुआ बीजेपी की तरफ, और इस वजह से हमारे पूरे अनुमान धरे के धरे रह गए। चाहे कोई सेफोलॉजिस्ट हो, चाहे कोई मूल्यांकन करने वाला हो, चाहे कोई सर्वे करने वाला हो, इतनी महिलाओं से कोई इतना बड़ा सैंपल साइज नहीं होता है कि एक सामूहिक चेतना की दृष्टि से पूरे महिलाओं को किस दिशा में जाना उसका वो उसको उसको उसका वो ठीक ठीक असेसमेंट कर सकता हो।
हम्म हम्म
एक कारण रहा लाडली बहना योजना और उसका असर लोकसभा के चुनाव तक रहा। दूसरा कारण रहा, हम लगातार अठारह साल से अपोजिशन में थे और विधानसभा का चुनाव हारने के बाद कार्यकर्ताओं का मनोबल टूटा कि इतना लंबा संघर्ष हम कैसे करेंगे, और इसी इसी कमजोर नस पर हाथ रखी भारतीय जनता पार्टी ने और उसने चारों तरफ से इस तरह के हमले किए ताकि साइकोलॉजिकल वॉर में कांग्रेस पार्टी लोकसभा के चुनाव में पराजित मन के साथ चुनाव में अपीयर हो, और बहुत तक वो इसमें सफल भी हुए।
हम्म हम्म जी।
उन्होंने टीकमगढ़ में हमारे उम्मीदवार का पर्चा रिजेक्ट करा दिया। इंदौर में जिस तरह का षड्यंत्र किया वो आपको पता है, और भारत के इतिहास में सबसे ज्यादा सवा दो लाख वोट इंदौर में लोगों ने नोटा पर डाले।
हम्म
ये भी एक ये भी एक पूरे जो एक विद्रूपता, जो लोकतंत्र के साथ जो मजाक किया था, उन मजाक करने वाले लोगों के गाल पर एक जन्नाटेदार तमाचा है ये जनमत का।
सर, लेकिन बीजेपी तो कह रही है कि देखिए वो चाहे नोटा को जाते वोट या वो कांग्रेस को जाते, इतने ही वोट कांग्रेस के उम्मीदवार को भी गए होते अगर कांग्रेस का उम्मीदवार वहां से खड़ा होता। पहली बात तो एक। दूसरी बात सर मैं ये पूछ रही हूँ, आपने ये कार्यकर्ताओं के मनोबल के डाउन होने की बात कही, ये ये देखा गया अंदर खाने भी, लेकिन बीस उन्नीस बीस मई को हमने प्रोग्राम किया था सज्जन वर्मा के उस बयान पर जब उन्होंने कहा था कि कड़े फैसले नहीं लिए गए, इसी वजह से हमें इसके गंभीर परिणाम भुगतने होंगे। उससे पहले आपके प्रदेश जो कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी, उन्होंने भी इस तरह का ही कोई बयान भी दिया था सफाई को लेकर। क्या आपको लगता है कि वाकई विधानसभा चुनाव के बाद जो अगर साहस दिखाया होता कांग्रेस ने सफाई करने का, तो आज पोजीशन ऐसी ना होती?
ये काल्पनिक प्रश्न है आपका कि ऐसा हो जाता तो ऐसा होता, ये काल्पनिक प्रश्न है।
हम्म
लेकिन ठीक है, अगर आप ये ये एक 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 एक, एक तरह का मूल्यांकन कर रही हैं कि अगर उसी समय अगर ऐसे नेता जो एक वैचारिक दृष्टि से प्रतिबद्ध नहीं है, जो आया राम गया राम है, जिन पर हमें भरोसा नहीं है, अगर उनको उसी समय चलता कर देते तो वो तो बीच चुनाव में भी चले गए, सफाई तो हो ही गई।
बहुत लोग बहुत लोग लाभ और हानि का लेखा जोखा लगाकर, जिनमें आइडियोलॉजिकल कन्विक्शन नहीं था, वो चले गए बीजेपी में कि भाई हम इतना लंबा संघर्ष नहीं कर पाएंगे, और वो बचे रहे जो लंबे संघर्ष के लिए आज तैयार है। तो जिस सफाई की आप चुनाव के पहले बात कर रही थी, वो चुनाव चलते समय सफाई हो चुकी। अब तो नई कौपलें फूटेंगी। जैसे किसी वृक्ष की एक शाखा काटी जाए तो चार शाखाएं निकलती हैं, एक पत्ता काटा जाए तो चार पत्ते निकलते हैं। हमने इस तरह की प्रूनिंग अपने आप नेचर ने कर दी कांग्रेस पार्टी की। अब जीतू पटवारी के नेतृत्व में नई कौपलें फूटेंगी। हम बिल्कुल हतोत्साहित नहीं है, हम लंबे संघर्ष के लिए तैयार हैं और पूरे भारतवर्ष ने जो फैसला दिया है हम उससे बहुत उत्साहित हैं। और सबसे बड़ी बात जो चिंता की थी, जो हमको खाई जाती थी कि इस देश में जब तक भूख, गरीबी, अज्ञान और अशिक्षा जैसे गंभीर सवाल और जीवन को स्पर्श करते हुए, छूते हुए आसपास के सवाल, लोगों के रोजगार है, महंगाई है, खेत है, खलिहान है, इस पर नैरेटिव इस देश में बनता ही नहीं है। ये पहला चुनाव है तीस सालों के बाद जिसमें नैरेटिव ये रोजमर्रा की समस्याएं बनी और इसका परिणाम ये हुआ कि जिस अयोध्या में ये रामलला को लेके आए थे उस अयोध्या में तक बीजेपी हार गई। अब ये तय करना पड़ेगा बीजेपी को कि आस्थाओं का दोहन नहीं हो सकता राजनीति में।
मुकेश जी, ये बिल्कुल, ये आप ही की बात को आगे बढ़ाते हुए सर जी, Madhya Pradesh के परिप्रेक्ष्य में, क्योंकि Madhya Pradesh के अलग अलग जिलों में मैं भी पहुंची चुनाव एक्सप्रेस लेकर, हमने वहां पर देखा क्या हकीकत है। अग्निवीर को लेकर नाराजगी मैंने वहां पर देखी युवाओं के मन में, लेकिन आ, बाकी राज्यों में कांग्रेस स्थानीयकरण के मुद्दों पर ही पॉलिटिक्स करती रही और वोट भी पाए, लेकिन Madhya Pradesh में क्यों आप जनता का विश्वास नहीं जीत पाए? इसको लेकर आपका भी तो कोई आकलन होगा ना सर कि वो मुद्दे जो जुबान पर थे लेकिन वोट में तब्दील नहीं हो पाए।
देखिए, कई बातें हैं। हम इस हम लोग जो कैंडिडेट चुनाव लड़ रहे हैं Madhya Pradesh में, हमने उनसे बात की है कि वो अपने अपने लोकसभा क्षेत्र का ठीक ठीक असेसमेंट और ठीक ठीक अवलोकन करके हमें अपना एक रिपोर्ट कार्ड दे, अपनी कमजोरियों के बारे में लिखें, कहाँ हमें पार्टी में परिवर्तन करना है, सुधार करना है, उसके बारे में लिखें। और हम बहुत जिस बड़े परिवर्तन की तरफ कांग्रेस पार्टी जा रही है, जिस नए स्वरूप के साथ, हम उसी की चर्चा कर रहे हैं। देखिए, हमने पराजय को सिर झुका के स्वीकार किया है और Madhya Pradesh की जनता का हम आभार मानते हैं कि हमें इतने वोट भी दिए और भारतीय जनता पार्टी को हम बधाई भी देते हैं इस क्रूर बहुमत के लिए, प्रचंड बहुमत के लिए कि भाई वो जीते।
जीते। एक बात और रह गई जो मुझे बोलनी थी।
जी सर।
तो जो हमारा पिछले चौदह महीने का Madhya Pradesh की सरकार का कार्यकाल रहा है, वो कार्यकाल अच्छा नहीं रहा और उस कार्यकाल वो वह कार्यकाल भी एक वजह रही जिसने कार्यकर्ताओं में निराशा पैदा की। अब जब सारी बातों को हम एनालाइज कर रहे हैं तो हम ये ये इसको हमें नहीं छोड़ना चाहिए। और दूसरा, चलते चुनाव के वक्त इस तरह की एक परसेप्शन बनाई गई कि कांग्रेस के वो नेता पार्टी छोड़ रहे हैं, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, जो पार्टी की बुनियाद है और जो पार्टी के ने, नेता है, तो लोगों को लगा और इतने इतने सुनियोजित ढंग से उसका प्रचार हुआ
हम्म जी,
की बुनियाद है, तो फिर हम इस पार्टी में रह के क्या करेंगे। इसके कारण भी हमारी पार्टी में बहुत बड़े पैमाने पर लोग पलायन हुआ और लोग लोगों ने संघर्ष के बजाय सुविधा का रास्ता चुना और चले गए।
बहुत बड़ी बात आपने यहाँ पर कह दी है मुकेश नायक जी। और नई टीम जो कांग्रेस की नई कोपले फूटने की आपने बात की है, जो कांग्रेस के अंदर वृक्ष का जिक्र किया, लेकिन मध्य प्रदेश कांग्रेस में तो कई पुरानी पुरानी शाखाएं हैं, उन शाखाओं के तले कैसे वो नई कोपले फूटेंगी, कैसे पनपेंगी, जाहिर तौर पर जो आपकी नई टीम है उसने कुछ ना कुछ एक्शन प्लान तैयार किया ही होगा, नजर उस पर भी हमारी रहेगी। बहुत शुक्रिया आपका हमसे बातचीत करने के लिए मुकेश नायक जी। तो आप सभी का ही बहुत बहुत धन्यवाद इस चर्चा में शामिल होने के लिए। और मध्य प्रदेश में कांग्रेस बदलाव करने जा रही है, लेकिन देश में नई सरकार गठन को लेकर किस तरह का मंथन जारी है, लगातार नजर हमारी बनी रहेगी। आप देखते रहिए news eighteen Madhya Pradesh Chhattisgarh.
औपचारिकता पूरी कर ली गई।